जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम लोग YOUTH COMPETITION BOOK का सोल्यूशन यहाँ पे कर रहे हैं, जिसमें हम लोग वॉल्यूम वन को कवर अप कर रहे हैं और एग्जाम बहुत पास में है तो हम लोग मिक्स प्रैक्टिस क्वेश्चंस को यहाँ पे कर रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को शेयर कर दें, देन उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। चलिए तो आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। यूके ट्रिपल एसएससी जेपीएचएल का फुल सिलेबस का ऑनलाइन कोर्स है, साथ ही साथ इसमें आप लोगों को ऑनलाइन प्रैक्टिस पेपर्स भी अवेलेबल हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं फुल कोर्स के लिए तो आप लोग फुल कोर्स के साथ जा सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम लोग सेकंड बात करें तो राजस्थान जेई का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें आप लोगों की राजस्थान की जीके भी अवेलेबल है। थर्ड अगर हम लोग बात करें तो यूपीपीएससी एई का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें आप लोगों की हिंदी जीके दोनों अवेलेबल है। ठीक है, अगर हम आज के टोटल क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल आप लोगों के 55 क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने आराम से आंसर्स करने हैं और आप लोगों को पता है कि वो सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग, कुछ फ्लूइड के क्वेश्चंस हैं, कुछ आरसीसी के क्वेश्चंस हैं। ठीक है, चलिए तो सभी लोग क्लास को शेयर कर दें, देन उसके बाद स्टार्ट करते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, pressure in terms of the metres of the oil, specific gravity 0.9 दी गई है, is equivalent to the 4.5 metre of the water is. तो आप लोगों ने प्रेशर को इक्विवेलेंट करके हाइट को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो आंसर्स करें सभी स्टूडेंट्स, करें इसको सॉल्व। तो कौन से ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों के अकॉर्डिंग राइट होगा। चलिए तो सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। तो सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अच्छे से आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे, अच्छे से रिवाइज कर रहे होंगे, क्योंकि अब तो ये एग्जाम बहुत पास में है। इस क्वेश्चन को आंसर करो। फर्स्ट का ए आ भी गया, वेरी गुड। तो देखो अगर हम लोग बात करें, आपको ऑयल का और आपको किसका, वाटर के प्रेशर को इक्विवेलेंट रखना है। तो जब हम लोग देखो ऑयल की बात करें तो rho one G into H one हो जाएगा, और अगर हम लोग वाटर की बात करें तो रो जी एच टू आप लोगों का हो जाएगा, rho two into G into H two हो जाएगा। ठीक है, तो जी से जी आप लोगों का कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ की अगर हम लोग बात करें तो ये आप लोगों का क्या आ जाएगा, rho one H one upon rho two is equal to H two आप लोगों के पास आ जाएगा। दो प्रेशर को इक्विवेलेंट हम लोगों ने करना है। अब रो वन हमारे पास क्या है, अगर हम पानी की बात करें तो 4.5 पॉइंट इंटू थाउजेंड हम लोग कर सकते हैं अपॉन, ठीक है, और मीटर्स में मतलब वन मीटर आप लोग कह सकते हैं अपॉन, देखो 4.5 हो गया, और हम लोग हाइट की बात करें तो 1000 हो गया। रो टू की बात करें तो आपको क्या दे रखा है, पॉइंट नाइन दे रखा है, तो पॉइंट नाइन इंटू थाउजेंड हो जाएगा आप लोगों का। ठीक है, जब डेंसिटी में हम लोग इसे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं क्या आंसर आ रहा है। थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है, H two is equal to आप लोगों के पास आ रहा है फाइव मीटर। इसका मतलब जो आंसर आप लोगों का जा रहा है वो जा रहा है ऑप्शन नंबर बी के साथ। क्लियर है?
यस, काफी लोगों का बी आंसर भाई, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। तो इस तरीके से आप लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व करना है अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको दो प्रेशर को इक्विवेलेंट रखना है, ठीक है, ऑयल का बोला गया है और वाटर का, दोनों को इक्विवेलेंट रख के आप लोगों ने हाइट को फाइंड आउट कर देना है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Mercury is use in barometer because, mercury को हम लोग बैरोमीटर्स में जनरली यूज करते हैं। ये एक परफेक्ट फ्लूइड है, इसका वॉल्यूम चेंज होता है टेम्परेचर के साथ, ये एक लिक्विड मेटल है, या ये बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर्स के लिए बहुत कम हाइट देता है जिसको कि हम आसानी से मेजर कर सकते हैं। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमें पता है कि मरकरी की क्या है, डेंसिटी भी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए वो हमें कम हाइट दे रही है। आंसर्स करें सभी लोग फटाफट से। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आप अभी आप लोगों ने क्वेश्चंस को कर लिया, फिर शाम को आप लोगों ने क्वेश्चंस को कर लिया, और दिन में आप लोग अच्छे से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब अगर हम देखें तो विद इन वन वीक आप लोगों के पास है। क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का? Very good, it gives less height of the column for high pressures. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। तो ये बहुत ज्यादा डेंस है, अगर बहुत ज्यादा हाइट भी हमें प्रेशर की देखने को मिलेगी तो ये हमें कम हाइट देगा, हम उसे आसानी से मेजर कर सकते हैं। तो राइट आंसर आप लोगों का क्या जाएगा? Option number D. Very good, काफी लोग डी के साथ, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। आगे चलते हैं हम लोग थर्ड क्वेश्चन के साथ। The pressure of liquid measured with the help of piezometric tube is, आप लोगों से बोला गया है जो पीजोमेट्रिक ट्यूब से हम लोग प्रेशर को मेजर करते हैं वो कौन सा प्रेशर होता है? Atmospheric pressure, gauge pressure, absolute, vacuum pressure. Answers mark करो फटाफट से। तो इंजीनियर संतोष कुमार जी, ब्रजेश जी, ऋषि कुमार जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। यस, एक वीक भी नहीं है, ठीक है। तो अब अच्छे से रिवाइज करो आप लोग, टेंशन ज्यादा ना लो, अपना हंड्रेड परसेंट आप लोगों ने देके आना है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो फटाफट से। क्या आंसर्स होना चाहिए? देखो थर्ड का बी आ चुका है, थर्ड का सी भी आ गया भाई, बहुत ही शानदार, एब्सोल्यूट प्रेशर, वेरी गुड। देखो अगर हम लोग पीजोमेट्रिक ट्यूब की बात करते हैं, डेली मैं देखती हूँ कि आप लोग डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स देते हैं, इतने कंफ्यूज कैसे हैं? एक चीज में जो आंसर्स पता होता है वो, कल शाम जब मैंने ये क्वेश्चन आप लोगों को कराया तो गेज प्रेशर आंसर्स था सबका, आज एब्सोल्यूट में चले गए। देखो अगर हम लोग बात करते हैं P absolute is equal to P ATM plus P gauge आप लोगों का होता है। आपको पता है कि पी एटीएम को हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसको जनरली जीरो कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो ऑटोमेटिक अगर हम लोग देखें तो हम लोग एब्सोल्यूट प्रेशर को ही मेजर कर रहे हैं। एक्चुअल में हम लोग गेज प्रेशर को मेजर कर रहे हैं, इनडायरेक्टली हम लोग बोले तो हम लोग एब्सोल्यूट प्रेशर को भी मेजर कर रहे हैं। सपोज यहाँ पे गेज प्रेशर ऑप्शन में नहीं होता तो एब्सोल्यूट प्रेशर जाता। एक्चुअली हम एब्सोल्यूट प्रेशर को थोड़ी ना मेजर कर रहे हैं, हम तो गेज प्रेशर को कर रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्टली हम लोग कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट को मेजर कर रहे हैं। तो ये सेकंड प्रायोरिटी का आंसर होता है, कहीं पे पढ़ा होगा आप लोगों ने। तो गेज प्रेशर आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question, अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। A course of stone masonry provided immediately above the cornice, cornice के जस्ट अबव में जो हमारा कोर्स प्रोवाइड होता है, स्टोन का जो कोर्स प्रोवाइड होता है उसे ब्लॉकिंग कोर्स कहते हो, कोपिंग कहते हो, फ्रिज कहते हो, पैरापेट कहते हो। अब देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। भाई सभी लोग क्लास को शेयर भी कर दें जिससे आप सभी लोगों के साथ वाले भी उठ जाएं, ठीक है। इतनी सुबह नहीं हो रही है, सुबह के चार बजे थोड़ी ना क्लास हो रही है, क्लास तो आप लोगों की साढ़े सात बजे हो रही है। अब आते आते आठ, आठ बजे तक सभी स्टूडेंट जगेंगे, देन उसके बाद क्लास को ज्वाइन करेंगे। इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से। देखे तो यहाँ पे अजय जी, संदीप अग्री जी, यशवंत जी, ऋषि कुमार जी, इंजीनियर संतोष कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, मिन्नी चौहान जी वेरी गुड। तो कोपिंग के साथ जा रहे हैं, सो समझ के आंसर्स करो। देखो कोई भी नया क्वेश्चन आप लोगों के पास आ रहा है, जितने मैंने कराए हैं उसमें तो आप लोग करेक्ट कर रहे हो, अब जितने नहीं कराए हैं उसमें गलत कैसे हो रहा है, इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। इसका मतलब कि आप लोगों ने खुद से तो पढ़ा ही नहीं है कुछ भी। फोर्थ क्वेश्चन में आंसर्स क्या होना चाहिए, सी बी। अब देखो कोपिंग तो आप लोगों का आंसर नहीं जा सकता है, कोपिंग आप लोगों को पैरापेट में हम लोगों को देखने को मिला गया, तो ये दोनों आंसर्स आप लोगों के नहीं हो सकते हैं। अब बोला गया stone masonry provided immediately above the cornice, cornice के जस्ट अबव में अगर हम लोग कहते हैं तो उसे हम लोग ब्लॉकिंग कोर्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। और जस्ट बिलो दी कॉर्निस अगर हम लोग कहेंगे तो फ्रिज आप लोगों का आंसर जाता है, just below the cornice, just below the cornice. तो आंसर क्या होगा, ब्लॉकिंग कोर्स आप लोगों का आंसर जाएगा। पैरापेट नहीं जा सकता, आप लोगों को पता है पैरापेट वॉल्स हमारी क्या होती हैं, उसी में हमारा कोपिंग टर्म आता है। अब ब्लॉकिंग कोर्स ऑफ फ्रिज में से आपका क्या आंसर होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का राइट आंसर होगा। बिलो दी कॉर्निस अगर आप लोगों से बोल दिया जाए तो फ्रिज आप लोगों का राइट आंसर होगा, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें, आप लोगों ने गलती नहीं करनी है, इसका मतलब आप लोग खुद से एफर्ट्स नहीं लगा रहे हैं। Next question, the bearing of lintel is, lintel की बियरिंग हमें क्या देखने को मिलती है, 10 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें। अब कहने का मतलब क्या है कि लिंटल के जो लिंटल की मोटाई, कहने का बियरिंग का मतलब क्या है यहाँ पे, लिंटल की मोटाई किस तरह कितनी आपकी होती है, थिकनेस की बात हो रही है, तो 10, 15, 20, 30, इसको तो आंसर्स मार्क करो, डेटाबेस क्वेश्चन है, गलत भी हो जाते हैं सही भी हो जाते हैं, आंसर्स करो। संजय चौधरी जी, नितेश कुमार जी, नरेश कुमार जी, अग्री जी, अजय जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। क्या आंसर्स करेंगे भाई, 15 सेंटीमीटर के साथ आंसर्स कर रहे हैं, बहुत ही शानदार। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा, 15 centimetre. The bearing of the lintel is 15 centimetre. आगे चलते हैं। The power transmitted through the pipe is maximum when the head loss due to friction is equals to.
अगर आप लोगों से बोला जाए कि पावर ट्रांसमिटेड हो रही है किससे, पाइप के थ्रू हो रही है, और वो भी हमारी मैक्सिमम कब होगी, जब head loss due to friction H F की वैल्यू कितनी होती है, one fourth of the total supply head, option number A को मार्क करोगे या बी के साथ जाओगे कि one third supply of the total supply head, या सी को आंसर्स करोगे या डी के साथ जाओगे। सभी लोग आंसर्स करें। यस, थिक नहीं कह सकते, मतलब कि मोटाई पे आप लोग कह सकते हो, राइट। ठीक है, इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से। तो इंजीनियर संतोष कुमार जी, वर्षा जी, यशवंत जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, श्यामदास जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। ठीक है, और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ठीक है, आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करना है। चलिए, आज सभी स्टूडेंट थोड़ी जल्दी आ गए, चलो अब आप लोगों को भी लग रहा है कि पेपर पास में है। ठीक है, आंसर क्या होगा भाई, H F is equal to हमारे पास क्या होता है, कैपिटल एच अपॉन थ्री हमारे पास होता है। इसका मतलब कि one third supply of the total head, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। यहीं पे एफिशिएंसी आप लोगों से पूछा जाता तो हमारे पास हो जाता H minus H F upon H हो जाता और H minus H upon three upon H हो जाता और फाइनली हमारे पास क्या आता, टू एच बाई थ्री आता। अगर हम लोग बोलते तो sixty six point six seven percent efficiency हम लोग यहाँ पे कह सकते थे। आगे चलते हैं, the flow in open channel is turbulent if the Reynolds number is, सोच समझ के आंसर्स करना कि आपसे ओपन चैनल के लिए बोला गया है टर्बुलेंट फ्लो है तो रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू क्या होती है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी करें, साथ ही साथ अपनी प्रेजेंस को भी आप लोगों ने मार्क करना है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएं कि क्या आंसर्स होगा। यस, सभी लोग आज जल्दी उठ गए, बहुत अच्छी बात है भाई। थोड़ी और जल्दी उठ, उठना चाहिए आप लोगों ने, साढ़े सात बजे क्लास स्टार्ट होती है। सेवन क्वेश्चन में क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? देखो greater than two thousand answers mark करोगे, टू थाउजेंड आंसर्स मार्क करोगे, greater than four thousand answers mark करोगे या फोर थाउजेंड आंसर्स मार्क करोगे। सो समझ के आंसर्स को करें कि क्या आंसर्स आप लोगों का होना चाहिए जब टर्बुलेंट का केस बोला गया है। तो सभी लोग ए के साथ भाई बहुत ही शानदार ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। अगर टर्बुलेंट बोला गया है तो हम लोग ट्रांजिशन में कहें तो हम लोग क्या कह सकते हैं, ठीक है, टर्बुलेंट की अगर बात करते हैं तो 2000 से ग्रेटर में हम लोग यहाँ पे आंसर्स मार्क करते हैं। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर्स किसका केस है, ओपन चैनल का, पाइप फ्लो का नहीं है, ओपन चैनल का है। अगर पाइप फ्लो होता तो फिर आपका आंसर क्या चला जाता, ऑप्शन नंबर सी के साथ। Next question, the hydraulic gradient line is, hydraulic gradient line की बात करी गई है, ये हमेशा central line of the pipe से अबव रहती है या never above the energy gradient line, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या आप लोग डी के साथ जाओगे। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का। ट्रांजिशन नहीं, ये टर्बुलेंट है आप लोगों का, टर्बुलेंट फ्लो। इस क्वेश्चन को आंसर करो कि एट क्वेश्चन में क्या आंसर होगा।
एट्थ क्वेश्चन में आंसर्स मार्क करें कि हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन में क्या देखने को मिलता है। तो देखो आपको पता है अगर हम लोग हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि प्रेशर हेड और डेटम हेड हमको देखने को मिलता है। इसका मतलब P by rho G plus Z हम लोग कहते हैं, यही हमारा है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन में। अब इसी तरीके से एनर्जी ग्रेडियंट लाइन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा प्रेशर हेड तो आता ही है, प्लस यहाँ पे क्या आ जाता है आपका velocity head V square by two G और प्लस जेड ये आ जाता है। आपको पता है कि अगर देखो प्रेशर हेड और डेटम हो रहा है तो ये हमारा नीचे होगा, इसके साथ वेलोसिटी हेड भी आपका आ जाएगा तो V square by two G से ये हेड हमारा ऊपर है। इसका मतलब कि एनर्जी ग्रेडियंट लाइन हमेशा आप लोगों के ऊपर होती है। तो आंसर क्या होगा, never above the energy gradient line, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करें, देखते हैं कौन राइट आंसर करके बताते हैं। सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। राजू कुमार जी, दिनेश जी, इंजीनियर संतोष कुमार जी, पूजा यादव जी, ठीक है, दिनेश जी, अग्री जी, यशवंत जी, अनिश कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। वेरी गुड। इस क्वेश्चन को सोच समझ के आंसर्स मार्क करो कि क्या आंसर्स होना चाहिए। तो देखो क्या बोला गया आप लोगों से, the weight of the river sand per cubic metre. तो मीटर क्यूब में आप लोगों से बोला गया है कि क्या होता है, केजी पर मीटर क्यूब कहने का मतलब। तो बारह हजार, बारह सौ से उन्नीस सौ, अठारह सौ से उन्नीस सौ, बाईस सौ से चौबीस सौ, क्या होता है weight of the river sand per cubic metre, weight per metre cube, density की कह सकते हैं, ठीक है। क्या आंसर्स होना चाहिए? सी आंसर्स के साथ जाते हुए सभी लोग बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। अगर हम लोग बात करें तो राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, 1800 से 1900 आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी नाइस। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The upper surface of weir over which water flows is known as. जो वेयर का अपर सरफेस होता है जिससे पानी आप लोगों का फ्लो कर रहा है, तो ये क्रस्ट है, सिल है, वेन है, कॉन्ट्रैक्टा है। आंसर्स करें सभी लोग। देखो अगर हम लोग वेयर की बात करते हैं तो हम लोग कह रहे हैं, ठीक है, आप लोग क्या कर रहे हैं, वेयर की बात कर रहे हैं, वेयर की आप लोग बात कर रहे हैं और हम लोग कह रहे हैं कि पानी आप लोगों का इस तरीके से फ्लो कर रहा है, तो इसका सबसे अपर सरफेस जो है वेयर का वो हमारा क्या है, क्रेस्ट है, सिल है, वेन है, कॉन्ट्रैक्टा है। आंसर्स करो फटाफट से। सभी लोग क्या आंसर्स के साथ ऑप्शन नंबर ए को मार्क कर रहे हैं, क्रेस्ट के साथ। देखो अगर हम लोग दसवें क्वेश्चन की बात करें तो राइट आंसर आप लोगों का क्रेस्ट और सिल भी हम लोग इसे कहते हैं। फर्स्ट प्रायोरिटी में आप लोग हमेशा इसे क्रेस्ट रखना। तो आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड।
आगे चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन के साथ। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करके बताते हैं। The ratio of ultimate stress to the safe stress. अगर अल्टीमेट स्ट्रेस और सेफ स्ट्रेस का रेशियो क्या कहलाता है? स्ट्रेस कहलाता है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी कहलाता है, स्ट्रेन कहलाता है, वर्किंग स्ट्रेस कहलाता है। फटाफट से आंसर्स करो। तो पवन सिंगल जी, शानदार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, अपनी प्रेजेंस को भी आप लोगों ने मार्क करना है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। फैक्टर ऑफ सेफ्टी होना चाहिए, देखो मेरे ख्याल से तो वर्किंग स्ट्रेस होना चाहिए। क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? क्या बात है, देखो डी भी आंसर आ गया, बहुत अच्छे। वर्किंग स्ट्रेस भी हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? क्या आंसर्स करोगे? सो समझ के आंसर्स मार्क करो। देखो स्ट्रेन भी हो सकता है, क्या आंसर्स होना चाहिए? तो देखो वेरी गुड, आंसर्स क्या जाएगा? फैक्टर ऑफ सेफ्टी जाएगा भाई। वर्किंग स्ट्रेस हमारा परमिसिबल स्ट्रेस होता है, ultimate stress to safe stress बोला गया है, तो हम लोग कह सकते हैं सेफ स्ट्रेस क्या है, जितना वर्किंग स्ट्रेस है तो ultimate stress to safe stress हम लोग कह दें तो आंसर फैक्टर ऑफ सेफ्टी के साथ जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का राइट आंसर होगा। Next question, the loss of the pressure head for the laminar flow through pipe varies. Very very important question, 5 stars mark करो इस क्वेश्चन को और आंसर्स करके बताएं कि क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर्स करें। क्या बोला गया? As the square of the velocity, directly as the velocity, as the inverse of the velocity या नन ऑफ द अबव। आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स का जरूर करें इस क्वेश्चन का। ट्वेल्थ का ए आंसर्स करें, as the square of velocity. So समझ के आंसर्स करो। आप लोगों से loss of the pressure head बोला गया है, तो लॉस ऑफ प्रेशर हेड को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, H L is equal to thirty two mu V L upon rho g D square. तो यहाँ से ये H L loss of the pressure head की बात करें तो किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है? तो सभी लोग ए के साथ, वेरी गुड भाई। तो directly as the velocity option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से। A flow in which the quantity of liquid flowing per second is not constant. जितना हमारा फ्लो हो रहा है उसकी जो लिक्विड की क्वांटिटी है पर सेकंड की अगर हम बात करें तो ये कांस्टेंट नहीं रहती है, तो ये अनस्टेडी है, स्टेडी है, टर्बुलेंट है या कंप्रेसिबल फ्लो है। सभी लोग आंसर्स करो इस क्वेश्चन को, सभी लोग आंसर्स करके बताएं।
क्या आंसर होना चाहिए? देखो बोला गया है जो भी हमारी क्वांटिटी है लिक्विड की वो पर सेकंड क्या है, कांस्टेंट नहीं है, तो आंसर क्या होगा? अनस्टेडी फ्लो के साथ जाते हुए 13 का, very good, option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा अनस्टेडी फ्लो। आगे चलते हैं 14 के साथ। Indicate the incorrect statement for the Bernoulli's equation. Bernoulli's equation के अकॉर्डिंग इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? Flow must be steady, flow must be irrotational, flow must be incompressible, flow must be an ideal gas. Very very important question. Bernoulli के जितने भी आप लोगों के ये आपके एजम्पशंस रहते हैं ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर्स करो सभी लोग कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए, ठीक है। तो सभी लोग आंसर्स करें। Flow must be an ideal gas, देखो flow must be steady, irrotational, incompressible. Gases के लिए हम लोग वैलिड नहीं कहते हैं, इसका मतलब इनकरेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का इनकरेक्ट स्टेटमेंट। 15 के साथ चलते हैं, सभी लोग इस क्वेश्चन को आंसर करें कि concrete is generally reinforced by the bar made of. Concrete को जनरली रेनफोर्स किया जाता है कौन सी बार के साथ? Cast iron, high carbon steel, aluminium, mild steel. फटाफट से आंसर्स करो। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, वेरी नाइस। इस क्वेश्चन में आंसर्स आप लोगों का क्या जाना चाहिए? तो राजू कुमार जी, ऋषि कुमार जी, सौमिक जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। तो देखो हाई कार्बन स्टील होना चाहिए या माइल्ड स्टील के साथ जाओगे? सभी लोग माइल्ड स्टील के साथ, very good. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगर कंक्रीट की हम लोग जनरली बात करें तो माइल्ड स्टील के साथ हमको देखने को मिलता है। Next question, the flow in which the quantity of liquid flowing per second is constant. अब क्या है, जो लिक्विड फ्लो कर रहा है हर टाइम में आपका सेम कर रहा है, टाइम हमारा कांस्टेंट है, तो स्ट्रीमलाइन फ्लो ध्यान रखेंगे। अगर आप लोगों से टाइम कांस्टेंट है, टाइम एक कांस्टेंट है, आप लोगों ने टाइम कांस्टेंट में हमारी जो भी लिक्विड की प्रॉपर्टीज है वो सारी की सारी हमारी क्या है, कांस्टेंट है। कहने का मतलब हम लोग ये कह सकते हैं टाइम कांस्टेंट नहीं, हम लोग कह सकते हैं कि जो लिक्विड की हमारी जो भी प्रॉपर्टीज है, चाहे वो प्रेशर हो, ठीक है, चाहे वो प्रेशर हो आप लोगों का, वेलोसिटी हो, वो सारी की सारी हमारी क्या है, सेम है, कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रही है। इसका मतलब वो क्या है, steady flow. Very good, option number C हमारा आंसर होगा। आगे चलते हैं 17 के साथ। An ideal fluid is defined as the fluid which is, ideal fluid कैसा फ्लूइड होता है? इनकम्प्रेसिबल एंड नॉन विस्कस होता है, कंप्रेसिबल होता है, इनकम्प्रेसिबल, कंप्रेसिबल एंड विस्कस।
सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपने प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। वेरी गुड। आइडियल फ्लूइड की बात करते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आइडियल फ्लूइड आप लोगों की क्या होता है, कंटिन्यूटी इक्वेशंस को आपका वेरीफाई करता है। किसको करता है? कंटिन्यूटी इक्वेशन को। कंटिन्यूटी इक्वेशंस को आपका वेरीफाई करता है। और इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या कहते हैं कि जो आपका क्या है, इनविसिड और इनकम्प्रेसिबल। इनविसिड का ध्यान रखना कि इनविसिड को ही देखो आंसर आ रहा है सी, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। इनविसिड को ही हम लोग क्या कहते हैं, नॉन विस्कस कहते हैं। इनकम्प्रेसिबल, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा अगर हम लोग आइडियल फ्लूइड की बात करते हैं। वेरी गुड। तो वर्षा जी, उर्वशी जी, तपस कुमार जी, प्रदीप जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। Next question, Reynolds number is the ratio of, Reynolds number हमारा किस किस का रेशियो है? Inertia to gravity, viscous to gravity, viscous to elastic या इनर्शिया टू विस्कस। फटाफट से आंसर्स करो, इजी क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। रेनॉल्ड्स नंबर हो गया, मैक नंबर हो गया, वेबर्स नंबर हो गया, इन सब में कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है। करेक्ट आंसर्स मार्क करके ही आना है क्योंकि मैंने आप लोगों को अच्छे से रिवाइज करा दी ये सारी चीजें। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। तो देखो रेनॉल्ड्स नंबर किस किस का रेशियो होता है? Inertia force to the viscous force. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं। If the density of a fluid changes from the point to point in a flow region, अगर हमारी जो डेंसिटी है वो हमारे हर पॉइंट में चेंज होती हुई जा रही है तो इसको हम लोग कैसा फ्लूइड कहते हैं? स्टेडी, अनस्टेडी, नॉन यूनिफॉर्म या कंप्रेसिबल हमारा यहाँ पे आंसर जाएगा। आंसर्स करके बताएं सभी लोग, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें, ठीक है। आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर भी करना है। अब इस क्वेश्चन में आंसर्स करो कि क्या आंसर्स होना चाहिए। डी आंसर्स करना है कंप्रेसिबल, ध्यान रखेंगे। अगर हम लोग डेंसिटी को कांस्टेंट कहते हैं कि डेंसिटी आप लोगों की बिल्कुल कांस्टेंट है, तो इसका मीनिंग क्या होता है कि डेंसिटी आप लोगों की बिल्कुल कांस्टेंट है, इसका मतलब कि हमारा इनकम्प्रेसिबल फ्लो है। और डेंसिटी आप लोगों की चेंजेस हो रही है हर पॉइंट में, तो इसको हम लोग नाम देते हैं compressible flow. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Next question, the inlet length of a venturi meter is, जो हमारी वेंचुरी मीटर आप लोगों ने देखा होगा, इस तरीके से हमारा वेंचुरी मीटर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो आप लोगों से बोला गया है कि जो इनलेट लेंथ है ये हमारा थ्रॉट का रहता है, ये हमारी डाइवर्जेंट रहती है। तो इनलेट लेंथ वेंचुरी मीटर की आउटलेट लेंथ के बराबर होती है, इससे ज्यादा होती है, इससे कम होती है, या नन ऑफ the above को आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का, ठीक है। और कल के क्वेश्चंस में मैंने आप लोगों को बताया था कि थ्रॉट डायमीटर और पाइप डायमीटर का क्या रेशियो होता है, उसको भी गलत नहीं करेंगे। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करो।
ग्रेटर होना चाहिए, ग्रेटर के साथ आंसर्स को मार्क करें। वेरी गुड, आंसर्स क्या जाएगा? हमें पता है कि डाइवर्जेंट साइड का क्या होता है, एरिया आप लोगों का ज्यादा होता है, तो हम लोग कहेंगे less than the outlet length. Option number C आप लोगों का correct answer. Next question, flow in a pipe is laminar if. अब पाइप की बात कर दी गई है कि पाइप का फ्लो जो है वो हमारा लैमिनार है, तो रेनॉल्ड्स नंबर 2000 के बराबर होता है, या रेनॉल्ड्स नंबर 4000 या मोर देन 4000 या लेस देन 2000 होता है अगर हमारा पाइप में फ्लो क्या है, लैमिनार फ्लो है। आंसर्स करें सभी लोग इस क्वेश्चन को, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएँ। वेरी गुड, इस क्वेश्चन में आंसर्स क्या होना चाहिए? पाइप के फ्लो को लैमिनार बोला गया है। डी आंसर, सी आंसर्स, क्या आंसर्स होना चाहिए? डी आंसर्स के साथ। रेनॉल्ड्स नंबर अगर हमारा लेस देन 2000 होगा तो हम लोग कहेंगे कि फ्लो जो है वो हमारा लेमिनार है, और 2000 से 4000 के बीच में ट्रांजिशन ग्रेटर देन 4000 में टर्बुलेंट फ्लो। आगे चलते हैं। A flow in which liquid particles has a definite path and the points of the indivisible particles do not cross each other is called. तो ये स्टेडी फ्लो है, टर्बुलेंट है, स्ट्रीमलाइन फ्लो है, ये आप लोगों का none of the above answer जाएगा। सभी लोग आंसर्स करके बताएं, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। एक और बात है कि आप लोगों को पता है कि अगर हम फ्लो की बात करते हैं तो आप लोगों को पता है कि अगर हम इसके टेंजेंट्स में अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, टेंजेंट्स हम लोग खींच रहे हैं, तो ये हमारी क्या इंडिकेट करती है, वेलोसिटी हमारी इंडिकेट करती है। तो इसका मतलब ये हमारा किस तरीके का फ्लो है, स्ट्रीमलाइन फ्लो है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The flow in which quantity of liquid flowing per second is not constant. आपकी जो भी लिक्विड की क्वांटिटी है पर सेकंड में वो कांस्टेंट नहीं है, तो स्ट्रीमलाइन होगा, टर्बुलेंट, स्टेडी या नन ऑफ द अबव के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करके बताएं, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों ने वीडियो को जरूर लाइक करना है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताओ क्या आंसर्स होना चाहिए। अब देखो quantity of liquid flowing per second is not constant कह रहा है, तो क्या स्ट्रीमलाइन होगा, टर्बुलेंट होगा, स्टेडी फ्लो होगा या नन ऑफ द अबव के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। अब देखो आप लोगों को लग रहा है कि quantity of liquid flowing per second is not constant, तो अनस्टेडी फ्लो होना चाहिए। देखो अनस्टेडी कह दो या हम लोग टर्बुलेंट फ्लो कह दें, टर्बुलेंट फ्लो में भी यही केस हमको देखने को मिलता है। तो 23 में आंसर्स क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। ध्यान रखेंगे अगर आप लोगों से बोला जाए कि quantity of liquid flowing per second is not constant, तो ये अनस्टेडी फ्लो होता है या हम इसे टर्बुलेंट फ्लो भी कह सकते हैं।
आगे चलते हैं 24 के साथ। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करें, देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। क्या बोला गया है, रेशियो जो है आपका coefficient of linear expansion of the steel, alpha की अगर हम बात करते हैं coefficient of linear expansion of the steel और कंक्रीट, इनका रेशियो क्या होता है? 1.78, 1.71, 1.41 या यूनिटी। आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। ठीक है, क्या आंसर्स होना चाहिए? अल्फा की वैल्यू कंक्रीट और स्टील के केस में इन दोनों का रेशियो हमारा क्या होता है? चलिए आंसर्स करो इस क्वेश्चन को। देखो 1.78 आ गया, बहुत ही शानदार आंसर्स। ठीक है, तो 1.78 ही आंसर्स होना चाहिए। देखो सभी लोग ए के साथ, वेरी गुड। संजय कुमार जी का डी आंसर आ रहा है, ब्रिजेश जी का डी आंसर, वर्षा जी का डी आंसर, भाई बहुत ही शानदार। देखो आपके साथ में ही सोच रहे हैं चीजों को, देखो क्या कंपटीशन चल रहा है। आंसर क्या जाएगा? यूनिटी जाएगा। हमें पता है कि अल्फा की वैल्यू 12 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स पर डिग्री सेंटीग्रेड, ये आप लोगों को स्टील की भी देखने को मिलेगी, ये कंक्रीट की भी देखने को मिलेगी। तो दोनों का रेशियो क्या हो गया? यूनिटी हो गया। आंसर्स ऑप्शन नंबर डी। 1.78 क्या याद आया आप लोगों को? फैक्टर ऑफ सेफ्टी याद आ गई। ठीक है, चलो आगे चलते हैं 25 के साथ। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करते हैं। देखो बोला गया लॉस ऑफ स्ट्रेन, स्ट्रेन का लॉस हो रहा है विद टाइम के रिस्पेक्ट में। दोनों सेंटेंस को देखना, आगे बहुत से क्वेश्चंस आप लोगों के हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। देखो क्या बोला गया है, स्ट्रेन का लॉस देखने को मिल रहा है विद टाइम, और स्ट्रेन क्या है? कांस्टेंट स्ट्रेन है। तो क्या आंसर्स होना चाहिए? सभी लोग आंसर्स करो इस क्वेश्चन को। विद टाइम आपकी स्ट्रेन का लॉस हो रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो क्या आंसर है ये? क्रीप लॉस है, रिलैक्सेशन है, श्रिंकेज है या डक्टिलिटी? आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें। ट्वेंटी फिफ्थ का आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? क्या आंसर्स करें? रिलैक्सेशन के साथ, very good. Option number B हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर्स होगा। आगे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट आप लोगों के अब थर्टी क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस को हम लोग कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट आप लोगों के थर्टी क्वेश्चंस हैं, इसको आप लोग आंसर्स करोगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करो। The good clay for making bricks, ब्रिक्स को बनाने के लिए हमारा क्या आंसर्स होना चाहिए? सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें, ठीक है। आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करना है और आंसर्स भी करके बताना है। आप बताओ कि गुड क्ले, एक अच्छी, एक ब्रिक, अच्छी ब्रिक बनाने के लिए सबसे अच्छी क्ले हमारी कौन सी होती है? Unweathered clay, weathered clay, silted soil, black cotton soil. Answers mark करो फटाफट से कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए, क्या आंसर्स होगा। वेदर्ड क्ले के साथ जाते हुए सभी लोग बहुत अच्छे। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। एक अच्छी ब्रिक के लिए हमारे पास क्या होनी चाहिए? फुली वेदर्ड क्ले होनी चाहिए। आगे चलते हैं सेकंड के साथ। The wood generally use for railway sleepers. Railway sleepers के लिए हमारे पास कौन सी वुड होती है? मैंगो होती है, केल होती है, बाबुल होती है या देवदार को आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें रेलवे स्लीपर्स। आंसर्स करें तो यशवंत जी, सौमिक जी, वर्षा जी, रवि मौर्य जी, अजय जी, नितेश कुमार जी, नरेश कुमार जी, पवन जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। देखो अगर हम फर्स्ट प्रायोरिटी के आंसर्स की बात करें तो केल, खुरमी में भी आप लोगों का केल ही है और केल फर्स्ट प्रायोरिटी का आंसर्स है। उसके बाद देवदार भी आप लोगों का यूज होता है स्लीपर्स के लिए। आगे चलते हैं। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी टाइम बाद हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। देखते हैं कौन इसको राइट आंसर्स करके बताता है। Calculate the water distribution efficiency. आप लोगों से वाटर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी की वैल्यू पूछी गई है और depth of the water stored, depth आप लोगों को वाटर की क्या दी है? 1.3 और 1.7। आंसर्स मार्क करो कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी क्या होगी। देखते हैं कौन सबसे पहले राइट आंसर्स करके बताते हैं। सिल्ट भी लिखा है ब्रिक के लिए। देखो इस क्वेश्चन को आंसर करो। देखो ईटा डी की अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या है, 1 minus small D upon capital D आप लोगों के पास होता है, मल्टीप्लाई बाय 100। किसी का आंसर आया? देखो अगर ये डी की बात करें तो ये डी हमारी एवरेज डेप्थ होती है। डायरेक्ट आप लोग क्या कर सकते हो, 1.3 प्लस 1.7 डिवाइडेड बाई 2, इसको सॉल्व करेंगे तो 1.5 आप लोगों के पास आ जाएगा। अब स्मॉल डी हम लोग कैप निकालेंगे तो d minus small D one हो जाएगा, 1.5 माइनस ऑफ 1.3 आप लोगों का हो जाएगा 0.2। इसी तरीके से डी, डी टू की अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या हो जाएगा, डी माइनस डी टू हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो 1.7, 1.5, 1.5 माइनस ऑफ 1.7 हो जाएगा, माइनस पॉइंट टू हो जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि माइनस साइन आपको नहीं लेना डेप्थ के केस में। तो हमारे पास स्मॉल डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, स्मॉल डी हमारे पास आ जाएगा D plus D divided by two, तो जो होगा point two plus point two divided by two, और यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो पॉइंट टू हमारे पास आएगा। यहाँ से सॉल्व करो वन माइनस स्मॉल डी की जगह क्या आ गया, पॉइंट टू आप लोगों का आ गया, और कैपिटल डी की जगह 1.5 आप लोगों का आ गया, मल्टीप्लाई बाई 100 आप लोगों का आ गया, और सॉल्व करेंगे तो 86.67% आप लोगों का आंसर जाएगा।
इसमें किसी को परेशानी, किसी ने भी सॉल्व नहीं करा, सी आंसर्स कर रहे हो। देखो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी पूछी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो आप लोगों को दे रखे हैं, 1.3 1.7। फॉर्मूला पता होना चाहिए, 1 minus D upon capital D आप लोगों का होता है। डी आप लोगों की एवरेज डेप्थ होती है कैपिटल डी, तो हम लोगों ने क्या करा, कैपिटल डी हम लोगों ने कैलकुलेट करा तो दोनों की एवरेज को हम लोगों ने कैलकुलेट कर दिया। अब स्मॉल डी को हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं तो क्या आ जाएगा, ये माइनस ये, और अगर स्मॉल डी को ये माइनस ये, अब इन दोनों का भी एवरेज कैलकुलेट करना है, वो हमारा डी है, ठीक है। तो आपने एवरेज कैलकुलेट करके आंसर्स को फाइंड आउट करा और आंसर्स किसके साथ चला गया, ऑप्शन नंबर ए के साथ आप लोगों का आंसर चला गया। चलो अच्छा, पहले ही आंसर्स दे चुके हैं, बहुत ही शानदार भाई, बहुत ही अच्छे। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The method of irrigation use for orchards is, बगीचों में हम लोग कौन सी इरिगेशन को प्रेफर करते हैं, free flooding, border flooding, check flooding, basin flooding. Answers करो फटाफट से, इतना टाइम कहाँ होता है सॉल्व करने के लिए। देखो हो भी जाता है, ऐसी बात भी नहीं है। आप लोगों ने अगर पहले सब अच्छे से कर लिया और आपको पता है कि यहाँ पे आप लोग आंसर्स को पूरा करेक्ट कर सकते हो, तो बिल्कुल आप लोग आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हो। आंसर्स करें सभी लोग के आंसर्स होना चाहिए। बेसिन फ्लडिंग ऑर्चार्ड्स के लिए आंसर्स होना चाहिए। वेरी गुड। अगर हम लोग ऑर्चार्ड्स की बात करें तो बेसिन फ्लडिंग आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा option number D. Very good. आगे चलते हैं। High turbidity of water can be determined by, अगर हमें वाटर की हाईली टर्बिडिटी को फाइंड आउट करना है तो हम लोग किससे फाइंड आउट करते हैं, टर्बिडिटी ट्यूब से फाइंड आउट करते हो, जैक्सन टर्बिडिटी मीटर से फाइंड आउट करते हो, बेलीस टर्बिडिटी मीटर से फाइंड आउट करते हो, या हैलिप टर्बिडिटी मीटर से फाइंड आउट करते हो। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें कि हाई टर्बिडिटी ऑफ वाटर को हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ सभी लोग आंसर्स करें। ब्रिजेश जी, वर्षा जी, शानदार जी, तपस कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स करके बताएं। अब बताओ कि हाई टर्बिडिटी ऑफ वाटर को हम लोग कैसे डिटरमाइन करते हैं। Very good, Jackson turbidity meter, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो देखो जो, देखो जो आप लोगों की क्वेरीज है उसको हम लोग लास्ट में सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब next question, the coagulation is not required in, coagulation हमारा रिक्वायरमेंट नहीं होती है कौन से फिल्टर के लिए, स्लो सैंड फिल्टर के लिए, रैपिड सैंड फिल्टर के लिए। आंसर्स करो फटाफट से। चलो ठीक है, एग्जाम की प्रॉब्लम को आप लोगों की लास्ट में सॉल्व करेंगे, अभी क्वेश्चन को सॉल्व कर दो। सिक्स क्वेश्चन में आंसर्स करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए।
स्लो सैंड फ़िल्टर के लिए कोagulation की रिक्वायरमेंट नहीं होती है या रैपिड सैंड फ़िल्टर के लिए नहीं होती है? स्लो सैंड फ़िल्टर के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं हम लोग सेवन के साथ। The colour of light use for visibility during fog. Fog में अगर हम बात करें तो हम कौन सी लाइट को यहाँ पे प्रेफर करते हैं? रेड को करते हैं, येलो को करते हैं, ग्रीन को करते हैं या व्हाइट को करते हैं? सभी लोग आंसर्स करके बताएँ। Sanjay Kumar ji, Aditya Singh ji, very good engineer Sanjay Kumar ji, technical Guru ji, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स करके बताएँ। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? लाइट की विजिबिलिटी के लिए बोला गया during fog, answers yellow, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The carbon content of the structural steel, structural steel में हमारा कार्बन कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है? आपको पता है कि डिफरेंट डिफरेंट स्टील के हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें कास्ट आयरन आप लोगों को देखने को मिलता है, पिग आयरन देखने को मिलता है, रोट आयरन देखने को मिलता है। तो less than point one percent answers करोगे या पॉइंट वन जीरो से पॉइंट टू फाइव परसेंट या सी ऑप्शन को राइट करोगे या डी के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, ठीक है, और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, अपनी प्रेजेंस को आप लोगों ने मार्क करना है। तो अभिनव यादव जी, सभी लोग, शानदार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। अब देखो हंड्रेड प्लस तो आप ही लोग करोगे और आप लोग तो करते हो नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर करो एट में, very good, point one zero percent two point two five percent, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर, वेरी नाइस। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार आप लोगों की स्क्रीन पे और फाइव स्टार्स मार्क करो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं आप लोग क्या आंसर्स मार्क करते हो इस क्वेश्चन का। स्ट्रेन इन कंक्रीट, कंक्रीट में स्ट्रेन देखने को मिल रहा है एट जीरो स्ट्रेस और स्ट्रेस बिल्कुल जीरो हो चुका है, तो हमारे पास ये क्या है? क्रीप लॉस है, रिलैक्सेशन है, श्रिंकेज है या ट्रांसफर स्ट्रेस है। सो समझ के आंसर्स मार्क करो। स्ट्रेस जीरो हो गया है और कंक्रीट में स्ट्रेन हमें देखने को मिल रहा है। तो सोनाली जी, इंजीनियर संतोष कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? देखो क्रीप लॉस के साथ आंसर्स करते हुए वेरी गुड। देखो मिन्नी चौहान जी का यहाँ पे सी आंसर्स आ रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। आंसर जाएगा श्रिंकेज, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। अगर हम लोग बात करें कि कंक्रीट में हमें स्ट्रेन देखने को मिल रहा, स्ट्रेस जीरो हो गया, आपको पता है श्रिंक हमें देखने को मिल रहा है, तो श्रिंकेज के कारण हमें स्ट्रेन देखने को मिल रहा। क्रीप की अगर हम बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं एक सस्टेन लोडिंग, एक कांस्टेंट लोडिंग में हम लोगों को स्ट्रेन देखने को मिल रहा। यहाँ पे तो स्ट्रेस ही जीरो हो चुका है, तो इसका मतलब कि ये श्रिंकेज है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको फाइव स्टार्स मार्क करो, ठीक है, और करेक्ट करके आना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The width of the rib of a T beam is generally kept between. अगर हम रिब की विड्थ की बात करें कि रिब की हमारी विड्थ कितनी होती है, तो क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों का? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाओगे 1.7 to 1 by three of the rib depth, या 1 by three to one by two, या 1 by two to three by four, या 1 by three to two by three. Answers करो फटाफट से।
चलो आपके क्वेश्चन के आंसर्स को बाद में देंगे। अब देखो अभी आप क्वेश्चन के आंसर्स करो कि दसवें क्वेश्चन का आंसर्स आप लोग क्या मार्क करोगे। डी आंसर्स भाई, देखो इसका क्वेश्चन यूथ में आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी दे रखा है और राइट आंसर इसका जाएगा one by three to two by three of the rib depth. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा अगर हम दसवें क्वेश्चन की बात करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब इस क्वेश्चन को गलत नहीं करेंगे, मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को बताया है कि अगर हम आईसी की वैल्यू, कंसिस्टेंसी इंडेक्स की वैल्यू को अगर यूनिटी कह रहे हैं तो मॉइस्चर कंटेंट हमारी कौन सी लिमिट पे है, प्लास्टिक लिमिट पे, लिक्विड लिमिट पे, semi solid, none of these answers. सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। इस क्वेश्चन में क्या आंसर्स होना चाहिए? तो सौमिक जी, उर्वशी जी, सूरज कुमार जी, नरेश कुमार जी, रवि मौर्य जी, ऋषि कुमार जी, पवन जी, अजय जी, उर्वशी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। वेरी गुड। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। देखो लिक्विड लिमिट आंसर्स आ रहा है, बहुत ही शानदार। <clears throat> क्या आंसर्स होगा भाई? इतनी बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। आईसी की अगर वैल्यू हम लोग कहें तो हम लोग क्या कहेंगे, प्लास्टिक लिमिट में हमारी आईसी की वैल्यू क्या है, वन है। तो आईसी का मैंने आप लोगों को बताया भी कि W minus W P upon I P आप लोग करेंगे, ठीक है। अब आईपी, ठीक है, डब्ल्यू एल माइनस डब्ल्यू, ठीक है। अगर देखो आईसी की वैल्यू मैंने आप लोगों को बताया कि अगर यूनिटी के केस यूनिटी हम लोगों को देखने को मिलेगा तो प्लास्टिक लिमिट पे हम लोगों को देखने को मिलेगा। आपको पता है कि अगर हम आईसी की बात करें तो W L minus W upon I P हम लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखो हम क्या कहते हैं कि W L minus W upon I P I C का केस, अगर आईपी आप लोगों का क्या होगा, आईपी आप लोगों का liquid limit minus plastic limit होगा। अब ये जो वाटर कंटेंट है वो जब आप लोगों का प्लास्टिक लिमिट के इक्वल होगा तभी तो ये आईसी की वैल्यू ओवरऑल क्या आएगी, वन आएगी, यस और नो। तो हम लोग क्या कहेंगे, प्लास्टिक लिमिट में हम लोगों का कंसिस्टेंसी की वैल्यू वन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन, देखते हैं कौन आंसर्स करेंगे इस क्वेश्चन का। Curtain wall contains, curtain wall में हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, विंड लोड देखने को मिलता है, self weight, roof load, no load. Answers करो फटाफट से, सभी लोग आंसर्स जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। वेरी गुड। अब देखो कर्टेन वॉल है, कर्टेन वॉल का मतलब क्या है कि ऐसी वॉल जो कि कवर कर रही है बिल्डिंग को, तो ये विंड लोड को ले रही है, सेल्फ वेट को ले रही है, रूफ के लोड को ले रही है, या कोई भी लोड नहीं ले रही है। आंसर्स मार्क करें। वेरी गुड भाई, सौमिक जी का बी आंसर, सभी लोग ए के साथ। संजय चौधरी जी का बी आंसर, बहुत ही शानदार। सेल्फ वेट को लेती है ये जो हमारी बिल्डिंग को कवर करते हुए हमारी एक वॉल हम लोग कह सकते हैं कर्टेन वॉल, तो सेल्फ वेट को आपका लेती है। Next question, lowest part of the structure which transmits the load to the soil. आपका लोएस्ट पार्ट स्ट्रक्चर का जो कि हमारे लोड को ट्रांसफर कर रहा है सॉइल को, तो ये सुपर स्ट्रक्चर है, प्लिंथ है, फाउंडेशन है या बेसमेंट है। आंसर्स।
सभी लोग आंसर्स करके बताएं कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। वेरी गुड। तो देखो अगर हम लोग स्ट्रक्चर के लोएस्ट पार्ट की बात करते हैं जो कि हमारे लोड को ट्रांसफर कर रही है, क्या कहलाएगा ये? यूथ का पीडीएफ अपलोड नहीं किए मैम आप टेलीग्राम पे, ठीक है। आंसर्स करो सभी लोग, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों का क्या होगा? देखो यूथ का पीडीएफ आप लोग क्लास अटेंड करते नहीं है तो फिर पीडीएफ देके क्या फायदा। थर्टीन का आंसर्स मार्क करो, C answers foundation, very good, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा, वेरी नाइस। आगे चलते हैं next question, which, which one of the following does not require treatment before it disposal. देखो पीडीएफ तो मैं आप लोगों को अपलोड करा भी दूं, लेकिन पीडीएफ में आंसर्स नहीं होंगे तो फिर क्या फायदा है बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो कि does not require treatment before it disposal, dispose करने से पहले इसको ट्रीटमेंट की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये स्टोम सीवेज है, डोमेस्टिक है, इंडस्ट्रियल या all of the above answers mark करोगे। मैम आपका टेलीग्राम क्या है? देखो काफी स्टूडेंट्स को टेलीग्राम के नेम पता नहीं है। EAD सिविल ऑफिशियली करके टेलीग्राम ग्रुप है, आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं, EAD सिविल ऑफिशियली। आंसर्स करो फटाफट से इस क्वेश्चन को। ए आंसर्स कर रहे हैं भाई, बहुत ही शानदार। स्टोम सीवेज आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का राइट आंसर। आप लोगों से बोला गया है ऐसा जिसमें कि हम लोगों को ट्रीटमेंट की जरूरत ही ना हो, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Storm sewage. आगे चलते हैं, स्किमिंग टैंक। स्किमिंग टैंक में क्या देखने को मिलता है? ऑयल एंड ग्रीस हमारी रिमूव होती है, इसको हम लोग सेडिमेंटेशन टैंक से पहले प्रोवाइड करते हैं, और वैक्सेस, सोप्स, फैटी एसिड्स ये सबको रिमूव करती है, और या ऑल ऑफ दीज के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आप लोग आंसर्स भी करके बताएं इस क्वेश्चन में आंसर्स क्या होना चाहिए। तो देखो 15 का सी, एक बात ध्यान रखना, क्या ये सेडिमेंटेशन टैंक से बिफोर, देखो रिमूव ऑयल एंड ग्रीस तो करेक्ट हो गया, क्या ये सेडिमेंटेशन टैंक से पहले प्रोवाइड कराया जाता है? आपको पता है देखो रॉ सीवेज आप लोगों का रहता है, रॉ सीवेज हमारा रहता है, सीवेज के बाद हमारे पास क्या होता है? ग्रिड चैम्बर्स होता है आप लोगों का। तो रॉ सीवेज के बाद हमारा क्या होता है? ग्रिड चैम्बर्स होता है, या हम लोग कह सकते हैं रॉ सीवेज के बाद आप लोग स्क्रीनिंग भी प्रोवाइड करते हैं, स्क्रीनिंग के बाद ग्रिड चैम्बर्स होता है, और ग्रिड चैम्बर्स के बाद हमारा स्किमिंग टैंक आता है, और स्किमिंग टैंक के बाद आप लोगों का सेडिमेंटेशन टैंक हम लोगों को देखने को मिलता है। इसका मतलब कि सेडिमेंटेशन टैंक से पहले तो हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो दोनों स्टेटमेंट राइट हो गए, तो ये भी राइट होगा फिर आप लोगों का कि फैटी एसिड्स, ऑयल्स इसको भी रिमूव कर सकते हैं, और right answer option number D के साथ चला जाएगा। Next question, column is a structural element that supports axial compression load and has a height equals to at least twice of its lateral dimension. L by D की वैल्यू पूछी गई है, तो ये हमारी कितनी होनी चाहिए अगर वो कॉलम है, अदरवाइज वो क्या होगा, पेडेस्टल होगा, तो थ्राइस होगा, five times, four times of its lateral dimension. Answers करो सभी लोग फटाफट से। वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। इस क्वेश्चन में क्या आंसर्स होना चाहिए?
तो कॉलम को हम लोग क्या कह रहे हैं, कॉलम को हम लोगों ने कहा कि एक्सियल कंप्रेशन लोड को वो क्या कर सकता है, आपका ले सकता है। इसका मतलब एल बाई डी की वैल्यू क्या होनी चाहिए। B answer thrice of its lateral dimension, very good, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं सेवन के साथ। अब देखो 17 क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। देखो बोला गया है surface tension in a soap bubble of 50 mm diameter, 50 mm का डायमीटर आप लोगों को दे दिया है और इनसाइड प्रेशर दे दिया है 2.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है कि सरफेस टेंशन की वैल्यू को फाइंड आउट करो। तो आप लोगों को पता है कि क्या होता है आप लोगों का, बताएँ इस क्वेश्चन का आंसर्स देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। हम लोग क्या कहेंगे कि P D by eight is equal to हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, सिग्मा। यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो पी आपका 2.5 हो गया, 50 एम एम का डायमीटर हो गया, अपॉन 8 आ गया। 50 एम एम को हम लोगों ने किसमें, मीटर में चेंज कर लिया और सिग्मा हमारा आ गया। यहाँ से सिग्मा की वैल्यू आप लोगों की आ रही है 0.0156 न्यूटन पर मीटर आप लोगों के पास आ रही है। तो आंसर आप लोगों का किसके साथ चला जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, वेरी गुड। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो क्या बोला गया, स्ट्रीम फंक्शन आप लोगों को दिया गया है, साई की value three x square minus y cube आप लोगों को बोला गया है। What is the magnitude of velocity at point two two, two two पे हमारी वेलोसिटी का क्या मैग्नीट्यूड है, आंसर्स करो। तो क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। स्ट्रीम फंक्शन दिया गया है, देखो आपको पता है कि u is equal to क्या होता है, minus of del psi by del y होता है। जब हम लोग स्ट्रीम फंक्शन की बात करते हैं तो साई की value three x square minus y cube आप लोगों को दी है, इसका मतलब माइनस आप लोगों का है, ये हमारा थ्री वाई स्क्वायर आ जाएगा, माइनस ये आप लोगों का है थ्री मल्टीप्लाई बाय टू का स्क्वायर आ जाएगा। हम लोग यहाँ से देख रहे हैं कि माइनस ट्वेल्व आप लोगों का आ जाएगा। ठीक है, अब v आप लोगों ने कैलकुलेट करना है तो हमारे पास क्या होता है, del psi by del x आप लोगों के पास होता है। Del psi by del x का मतलब यहाँ से क्या आ जाएगा, इसको डिफ्रेंशिएट करो x के रिस्पेक्ट में, थ्री इंटू टू एक्स आप लोगों के पास आ जाएगा, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाई टू आ जाएगा और ट्वेल्व आप लोगों के पास आ जाएगा। ये ट्वेल्व आ गया, ये माइनस ट्वेल्व आ गया। अब आपको पता है कि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, under root of u square plus v square हो जाएगा। सॉल्व करेंगे यहाँ से तो अंडर रूट ऑफ ट्वेल्व का स्क्वायर अब प्लस माइनस ट्वेल्व का भी होल स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, under root of one forty four plus one forty four, और यहाँ से हम लोग सॉल्व करेंगे तो 288। अब आप बताओ कि 288 का रूट हम लोगों को क्या होगा, क्या आंसर्स होना चाहिए, 9 आंसर्स होना चाहिए, 13 आंसर्स होगा, 15 आंसर्स होगा या 17 के साथ जाओगे।
तो देखो अब 288 बोल दिया है तो क्या हम लोग ये कह सकते हैं कि 288 कह दो या हम लोग क्या कहते हैं इसे 289 के अप्रोक्सीमेटली कह सकते हैं। तो ये क्या आंसर होगा, 17 का स्क्वायर आप लोगों को 289 देखने को मिलता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, 16.89, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं हम लोग 19 क्वेश्चन के साथ। The loss of pressure head in case of laminar flow is proportional to. अब गलत मत करना इसको, क्या आंसर होना चाहिए? तो हमें पता है कि एच एल की वैल्यू हमारी क्या होती है, 32 mu V L upon rho g D square हम लोग कहते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोगों का जो लॉस ऑफ प्रेशर हेड है वो किसके प्रोपोर्शनल है, आंसर्स करो फटाफट से। तो गलत मत करना, ये क्वेश्चन आप लोगों का स्ट्रीम फंक्शन का एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। तो वेलोसिटी के साथ आंसर्स कर रहे हो, loss of pressure head is directly proportional to the velocity. Option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं, अब इस क्वेश्चन को गलत मत करना, देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। The slope of isochrone, isochrone बोला गया at any point at a given time indicates the rate of rate of change करना है इसे, रेट ऑफ चेंज ऑफ। तो pore water pressure with depth के साथ आइसोक्रोन का रिलेशन देखने को मिलता है, या विद टाइम के साथ, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या डी के साथ जाओगे। तो प्रियंका चौधरी जी, रवि जी, लक्की देहरादून जी, तपस कुमार जी, ऋषि कुमार जी, रितेश जी, ठीक है, जेतमाल सिंह भाटी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ एंड काफी स्टूडेंट्स आज नए भी दिख रहे हैं, ठीक है। तो सभी लोग EAD सिविल ऑफिशियली करके टेलीग्राम ग्रुप का नेम है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। क्लासेस के बारे में आप लोगों को पहले से इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि क्लास होगी या नहीं होगी। वैसे मैक्सिमम टाइम आप लोगों की क्लास डेली होती ही है। 20 का आंसर्स करो, इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होगा देखते हैं भाई। 20 का कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं, किसकी तैयारी चल रही है एक लेवल ऊपर। Pore water pressure with depth, pore water pressure with time, effective stress with depth. ये आंसर्स करोगे नन ऑफ द अबव। सोच समझ के आंसर्स करो कि 20 का आंसर्स आप लोग क्या मार्क करोगे। तो देखो 20 की अगर हम बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, pore water pressure with depth के साथ ये रिलेशन हम लोग को देखने को मिलता है, isochrone. Answers option number A. तो रवि मौर्य जी का ए आंसर आता हुआ भाई, बहुत ही शानदार। आगे चलते हैं। The phenomena of decreased resistance of material due to reversal of the stresses is called. आपने क्या करा है, स्ट्रेसेस को बार-बार लगाते जा रहे हैं, लगाते जा रहे हैं, डायनामिक लोडिंग हम लोग इसे कह सकते हैं। रिवर्सल ऑफ स्ट्रेसेस, तो हमारा जो मटेरियल का रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रहा है, इस फिनोमिना को क्या नाम देते हो? क्रेप होगा, फैटिग होगा, रेजिलियंस होगा या प्लास्टिसिटी होगा। सभी लोग आंसर्स करें फटाफट से।
सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड वेरी नाइस। अब देखो बार बार जो हमें रिवर्सल ऑफ स्ट्रेसेस देखने को मिल रहा है, इसका मतलब ये क्या है, फैटिग है। Very good, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। 22 में चलते हैं। देखो ये रेजिन आर्ट्स तो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वाटर में सॉल्युबल नहीं है, स्प्रिट में सॉल्युबल है, वार्निशेस में यूज होता है, या left behind on the evaporation of the oil. तो मैंने आप लोगों को बताया है कि रेजिन हमारा क्या है, नॉट सॉल्युबल इन वाटर, ये हमारा सॉल्युबल स्प्रिट भी है, यूज इन वार्निशेस भी है, बस ये नहीं है। तो आंसर्स क्या होगा, most appropriate answers option number C के साथ आएगा। और अगर हम लोग देखें तो तीनों ही ऑप्शंस अपने आप में करेक्ट है, ठीक है, आंसर्स लेकिन एक ही मार्क करना है तो सी आंसर्स। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करके बताते हैं। आपको लिस्ट वन से लिस्ट टू को मैच करना है। अब देखते हैं इन्वायरमेंट कितनी पढ़ चुके हैं आप लोग। लिस्ट वन में देखो हार्डनेस है, क्लोरीन है, डीओ है, क्लोराइड है। लिस्ट टू में आप लोगों के पास है Winkler's method, EDTA method, ortho test, Mohr circle. अब आप लिस्ट वन से लिस्ट टू को मार्क करके बताओ कि आपका आंसर किसके साथ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए को मार्क करोगे बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर्स करें। आप देखो क्वेश्चन रॉन्ग है कह के भी क्या मिलेगा। ए के दो से तीन एग्जाम्स में सेम यही क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो फटाफट से कि हार्डनेस में हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, क्लोरीन में, डीओ में, क्लोराइड में। सी आंसर्स को मार्क कर रहे हो आप लोग, क्या आंसर्स होना चाहिए, सर समझ के आंसर्स करो 23 का। देखो ए आंसर्स कर रहे हैं काफी लोग भाई, बहुत अच्छे। देखो हार्डनेस की बात करते हैं तो ईडीटीए मेथड के साथ आप लोग मार्क करोगे। क्लोरीन के साथ अगर हम लोग कहते हैं, देखो अभी क्लोरीन को रहने देते हैं, डीओ की बात करें तो डीओ को हम लोग विंकलर्स मेथड्स में आंसर्स मार्क करेंगे। क्लोराइड की अगर हम बात करते हैं तो क्लोराइड हमारी भाई मोर मेथड होती है, मोर सर्कल मेथड या मोर मेथड हम लोग कह सकते हैं। क्लोरीन की बात करें तो फिर रेजिडुअल क्लोरीन हमारा क्या आंसर चला जाएगा, ऑर्थो टेस्ट के साथ चले जाएगा। इसका मतलब राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Excess of silica in the clay, silica हमारी क्ले में बहुत एक्सेस अमाउंट में हो गई है तो हम लोगों को क्या देखने को मिलेगा, ब्रिक हमारी ब्रिटल हो जाएगी, कलर चेंज हो जाएगा, इम्परमेबिलिटी या crack and warp on drying. सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। तो सुभोग्य कुमार प्रधान जी, सूरज कुमार जी, उर्वशी जी, सौमिक जी, ब्रिजेश जी, गौरव जी, श्यानदार जी, ऋषि कुमार जी, पवन जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, very good, makes the brick brittle and weak, option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर। और एक्सेस ऑफ द एल्यूमिना में क्या करोगे आप लोग, कि आप लोगों की brick crack and warp on drying. आगे चलते हैं next question, the shape factor for an isosceles triangle should be, triangle का शेप फैक्टर क्या होता है, 1.5, 1.7, 2.342, क्या आंसर होना चाहिए राइट।
सभी लोग आंसर जरूर करिए। देखो आइसोसेल्स ट्रायंगल की बात करते हैं तो ट्रायंगल का शेप फैक्टर्स कितना होता है? 2.34, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। डायमंड की बात करें तो डायमंड का 2 हम लोग कहते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करो। In RCC beams the cover of concrete should not be less than. RCC beams की बात करें तो कंक्रीट में कितना कवर आप लोगों का होता है, किससे कम नहीं होना चाहिए? 10 एम एम, 60 एम एम, 25 एम एम, 20 एम एम। और ये इसको आप लोग इंपॉर्टेंट मार्क करो, एक ना एक कवर आप लोगों से जरूर पूछा जाएगा एग्जाम में। तो देखो कंक्रीट के कवर की बात करें तो 25 एम एम आप लोगों का राइट आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो गलत नहीं करना है। 27 के साथ चलते हैं। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर करके बताते हैं। The usual mix of the DPC, damp proof course की अगर हम बात करें तो यूजुअली कौन से मिक्स को हम लोग यहाँ पे अडॉप्ट करते हैं? One ratio one point five three, M fifteen, sorry M twenty, या वन टू फोर को करोगे, या 136 को, या 148 के साथ। सभी लोग आंसर्स करें कि 20 क्वेश्चन में क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के 27 में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। और जिन भी स्टूडेंट्स ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा है सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर करें। साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप जिन भी स्टूडेंट्स ने ज्वाइन नहीं करा है, EAD सिविल ऑफिशियली करके टेलीग्राम ग्रुप का नेम है, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो डीपीसी में क्या आंसर्स होना चाहिए? एम फिफ्टीन के साथ जा रहे हैं कुछ लोग, एम वन टू फोर के साथ जा रहे हैं। क्या आंसर्स होना चाहिए? सोच समझ के आंसर्स करो कि डीपीसी का यूजुअल मिक्स क्या होना चाहिए। M fifteen to M twenty use करते हैं और एम ट्वेंटी को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The maximum deflection due to the load in RCC beams in buildings is limited to. अगर हम लोग मैक्सिमम डिफ्लेक्शन की बात करें, लोड की वजह से आरसीसी बीम्स में कितना मैक्सिमम डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है? Span by 100, span by 250, span by 350, span by 500। सभी लोग आंसर्स करो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए 28 का। आंसर्स करो फटाफट से। देखो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन की बात करते हैं आरसीसी बीम्स में, आंसर्स वेरी गुड भाई, ऑप्शन नंबर सी आंसर्स कर रहे हैं, very nice. Span by 350, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर है। देखो एम फिफ्टीन से एम ट्वेंटी पे करते हैं, एम फिफ्टीन भी आप लोगों को बुक्स में दिया होगा, लेकिन एम ट्वेंटी आप लोगों का सही आंसर है। Next question, the diameter of the bars for the main reinforcement in slabs. अगर हम डायमीटर ऑफ बार्स की बात करें वो भी स्लैब्स के मेन रेनफोर्समेंट में, तो कितने से कितने एम एम की बार को आप लोग यूज करते हैं? 2 से 4 एम एम, 4 से 8 एम एम, 8 से 14, 14 से 18। फटाफट से आंसर्स करो।
सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, very good, well done, keep it up. अब इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? 29। इसके बाद फिर आपका एक लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं किसकी त-, तैयारी चल रही है, एक लेवल ऊपर की तैयारी। आप लोगों ने आंसर्स करना है मेन रेनफोर्समेंट इन स्लैब, तो आंसर्स करना है सी ऑप्शन, वेरी गुड। 8 से 14 एम एम आप लोगों का राइट आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। 12 एम एम हम लोग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन दोबारा आप लोगों का आ गया, चलो आंसर्स कर लेते हैं। Width of the rib of the T beam is generally kept between, तो हम लोग कहते हैं वन बाई थ्री से two by three of the rib depth. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर्स। और यहाँ पे आप लोगों के क्वेश्चंस कवर होते हैं। होप सो आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट शाम की क्लास को भी ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। एंड 5 पी एम में आप लोगों की सिविल की एक और क्लास है, जिसमें 5 पी एम में सर आप लोगों की क्लास में 5 पी एम में आप लोगों को सर काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेंसी के बारे में बताएंगे, तो सभी लोग 5 बजे की क्लास को भी अटेंड करें। और 4 पी एम में तो आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, जिसमें 4 पी एम में आप लोगों को सर 2019 में जितने भी आप लोगों के करंट अफेयर्स रिलेटेड है 2019 से, जो कि आपके एसएससी जेई के एग्जाम में बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है, बेनिफिशियल आप लोगों के लिए रहेंगे, तो 4 बजे की क्लास को भी आप लोग अटेंड करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। द क्लास आप लोगों का EAD ग्रुप में आप लोगों की क्लास होगी, जिसमें कि 2019 के करंट अफेयर्स को सर डिस्कस करेंगे आज शाम 4 बजे। क्लियर है? चलिए, तो सभी लोगों को थैंक यू सो मच। और आप लोग अब अच्छे से रिवाइज करें अपना, और शाम के 4 बजे आप लोग 2019 के करंट अफेयर्स को लेना बिल्कुल ना भूलें। और जिन भी स्टूडेंट्स ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं करा है तो EAD सिविल ऑफिशियली करके आप लोगों का टेलीग्राम ग्रुप का नेम है, EAD civil officially Telegram group का नेम है, इसमें आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम में। चलो, और शाम को ए-, 8 बजे आप लोगों की क्लास होती है मिक्स प्रैक्टिस सेट, उसको भी आप लोग बिल्कुल लेंगे, उसको भी लेना ना भूलें। चलिए, thank you so much and all the very best, thank you.